स्वागत साथियों। चलिए अब आगे का अध्याय करते हैं। अध्याय नंबर दो है ये। Now let us do the lesson number two today. तो हमने वर्णमाला के अक्षर देखने चालू किए थे। मुझे आशा है कि आपने लिख के देखे होंगे और नहीं तो अभी लिख के देख लीजिए जब तक मैं अंग्रेज़ी में भी बोल रहा हूँ। I hope you have seen the alphabets of the Hindi language or the Sanskrit language. It's the same list of alphabets. Uh, and I believe you have tried writing them out as well, along with the sounds that uh, are used to pronounce them. Now we will continue. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो पॉइंटर ठीक है। तो पिछली बार हमने किया अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, और अब आगे ए, आई, ओ, औ, अम, अह। तो ये आखिरी में जो लगे हैं ये विसर्ग हैं। At the end that you see here on the last letter here, this is called visarg. अब आगे और अक्षर क। तो अब जो भी हम लिख रहे हैं ये सारे व्यंजन हैं। So what we are writing now are called व्यंजन। तो अब यहाँ से व्यंजन चालू हो रहे हैं। क, ख, ग, घ, ङ।
तो ये क वर्ग है और हम इनको थोड़ा एक के बाद एक लिखते हैं ताकि ये वर्ग समझने में आसान हो। इसके बाद आता है च वर्ग। तो यदि आपके हाथ में पेन पेपर है तो इन सबको भले ही video पॉज करना पड़े पर लिख लिख के देखते जाइए और साथ में उनकी आवाज़ कैसी आती है, किस तरह से उनको बोला जाता है, वो भी लिखिए। तो ये पहला था च, फिर ये है छ, ज, झ, ञ। कुछ लोग ज्ञानी शब्द में ये वाला ञ यूज़ उपयोग करने की कोशिश करते हैं, जो कि गड़बड़ है। तो आगे चल के वो अक्षर आएगा जहाँ जो ज्ञानी में यूज़ होता है, और वो ज्ञ है, ञ नहीं है। तो लोग फिर ज्ञानी को ज्ञानी करके प्रोनाउन बोलने की कोशिश करते हैं। तो आएगा, धीरे धीरे आएगा। तो ये च वर्ग हो गया। इसके बाद आता है ट वर्ग। ट, ठ, ड, ढ। तो थोड़ा सा फ़र्क है ड और ढ में। ड डमरू का है और ढ ढाल या ढोना, सामान ढोना वाला ढोना उसका है। और आखिरी अक्षर ट वर्ग का अण। तो अब हमारा पाँच मिनट आज का फिर से ख़त्म होता है। आगे का करेंगे अगली बार। Now our five minutes end here, so we'll stop and do the rest later. Meanwhile लिख के देखिए, आवाज़ हर अक्षर की निकाल के देखिए जिस तरह से video में है। धन्यवाद। Meanwhile, try to pronounce and write these letters if you want to get that practice.